कुरावली शेत्र के ग्राम बिच्छिया विक्रमपुर में दबंगो ने महिला को गोली मार कर गंभी रोग से खायल कर दिया गया है कुरश्ण की तहरीर महिला की पोत्र मधु ने थाने में दि शेत्र के ग्राम बिच्छिया विक्रमपुर निवासी महिला प्रतीक्षा यादव पत्नी राजेश कुमार ने रविवार को कोत्वाली में तहरीर देते हुए बताए कि बीते शनिवार की रातरी एक बजे वेह अपनी सास गुड़ी देवी पतनी अनिल कुमार के साथ घर में सो रही थी कि तभी गाम की ही प्रधान पती अश्वणी पुत्र ग्रीश चंद्र ग्रीश चंद्र पुत्र ब्रजननन संजय पुत्तर पुत्तन सिंग अरुन पुत्र देवेंदर सिंग ने घर में घुसकर गाली गलोच करना शुरू कर दिया महिलाओं ने विरोध किया तो अश्वनी ने एक गोली मार दी जो महिला गुड़ी देवी की कंधे पर जा लगी जिससे महिला गंभी रूप से घायल हो गई है जिसके पश्चात आरोपी जान से मारने की धमकी दे कर फाइरिंग करते हुए भाग गया पर जिनों की द्वारा घायल महिला को सामुदाइक स्वास्तकेंदर में भरती करा दिया गया है जहां से उसे सैफ वई रैफर कर दिया गया पुलस मामले की छानबीन कर रही है अपकी बेटा कहा बेटे को लाके लाओ और मम्मी ने गाली गलोच की उसके बाद ममी पर असनी तो आप ने को मैरे ममी बाजु में लग जी ओर गाहना है गाउंके सब लोग घत्ते होगे एंसे कह सब्सक्राइब तो आपने पलिस को कोई सूच ना दी कोई कारभाई हुई कि पुलिज लेकर आई मम्मी को कहा है अचा फिर्वासे का कारेफर किया है में प्री बेला चलना को यह इसे पुरानी रंजिस्ती क्या रंजिस्ती इसे प्रितानी के मावनी इसे यह क्या दबंग यह कब की घड़ना आए राती केतने बजे की एक बजे राती आप दोनों लोग थे और कोई नहीं थे और कोई नहीं थे आपका कहा रहती हो बीचे क्या मामला हुआ है प्रदान का क्या नाम है असनी और कौन है ग्रीज और किसने मार पिड किया अपका है आपके लगी है गोली तो आपने पुलिस को एक कोई सूचना दी कारवाई हो रही है तो आपका इलाज चला है तो किस बात को लेके गोली मारी है आपके क्या रंजिस्ति आपकी प्रदानी की रंजिस्ति आपकी फिलहां की खबरों में इतना ही आप देखते रहे है एस्बी न्यूज